हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे दोस्तों। तो आज मैं आपको इमरजेंसी बल्ब जब भी परचेस करते हैं तो आप लोकल या ओरिजिनल को कैसे पहचान कर पाएंगे ये आपको कोई YouTube पे नहीं बताएगा। बस मैं आपको ये तरीका आपको बताने वाला हूँ, बहुत ही आसान तरीके से उसको पहचान कर पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए, मैं एक लोकल एलईडी बल्ब है और हमारा एक original LED bulb है, तो दोनों में आपको कैसे पहचान कर पाएंगे ये मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए, आपको कंपनी के नाम से आपको एक ही जैसा भी देखने को मिल सकता है, पर आपको क्या क्या चीज़ आपको बातें ध्यान रखना है ये सब कुछ मैं आज आपको बताने वाला हूँ। अगर आप रिपेयरिंग भी करेंगे तो किस तरह से खोलेंगे ये सब कुछ मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ, खोल के भी दिखाऊंगा, आपको पूरी तरीके से इसको आपको जानकारी देने वाला हूँ। तो यहाँ पे वीडियो को देखते रहिएगा दोस्तों। आज के इस वीडियो को ज़रा सा भी स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। अगर आप स्किप करेंगे तो आप लोकल और ओरिजिनल एसी और डीसी बल्ब को आप पहचान नहीं कर पाएंगे। तो देखिए, यहाँ पे मैं सबसे पहले एक एक बल्ब को एक बार आपको ज़रूर दिखाना चाहूँगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों, ये हमारा कौन सा बल्ब है, लोकल है या फिर ओरिजिनल है। अब यहाँ पे ये दूसरा वाला बल्ब को एक बार फिर से देख लीजिए, ये वाला कौन सा बल्ब है, लोकल है या ओरिजिनल है, इसको कैसे पहचान कर पाएंगे। तो देखिए, इस तरह से आप एक बार मैं आपको दिखाया हूँ, आप कमेंट करके ज़रूर दोस्तों, मैं आपका एक कमेंट का इंतज़ार कर रहा हूँ। आप कमेंट करेंगे तो और भी लोगों को पता चल पाएगा कि कौन सा सही है, कौन सा इमरजेंसी एलईडी बल्ब ओरिजिनल है। तो I hope अभी तक आपने कमेंट कर दिया होगा। तो अभी तक आपने हमारा वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। और हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह का वीडियो आपके लिए हर रोज़ लेके आते रहता हूं दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं हैवेल्स कंपनी का है। ये हैवेल्स कंपनी का आपको ब्रांड लगता है या फिर लोकल लगता है या क्या चीज़ इसमें पहचान कर सकते हैं, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इसके लिए देखिए, यहाँ पे आपका 9 वाट यहाँ पे देख सकते हैं, 900 लुमेंस का यहाँ पे देख सकते हैं बी ट्वेंटी टू कैप। ये इतना अगर आपको देखने को मिल जाता है जब भी ब्रांड वाला जो एलईडी बल्ब होता है, ये सब कुछ यहाँ पे देखने को मिलता है। इसमें जो कुछ भी यहाँ पे किया रहता है इसमें मेंशन रहता है जो कंपनी का होता है। यहाँ पे दूसरा जो बल्ब है उस बल्ब को यहाँ पे मैं दिखाने वाला हूँ आपको। देखिए, यहाँ पे गुड ब्राइट देख सकते हैं, यहाँ पे 15 वाट लिखा हुआ है और ए सी डी सी बल्ब देख सकते हैं। और यहाँ पे किसी भी तरह का, और यहाँ पे देख सकते हैं इसमें जैसा लिखा हुआ है कितना लुमेंस का है, कितना क्या चीज़ है, ये सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ नहीं होता है। इस तरह से कमी छोड़ जाता है और इसमें ये लोकल की पहचान छोड़ जाता है कंपनी वाला। तो देखिए, लोकल बल्ब में एक तो ये पहचान करना हो गया कि कंपनी कौन सा है, ये भी आप एक अंदाज़ लगा सकते हैं देखने के बाद में। और दूसरा जो होता है, यहाँ पे देखिए, आपको इसको वज़न में आपको हाथ में लेके देखना है, बस और एक जो कंपनी का होगा और एक जो लोकल होगा, ये आप इसको पहचान कर सकते हैं। तो देखिए मेरा ये वाला जो एलईडी बल्ब है ये हमारा लोकल हो गया और ये हमारा ओरिजिनल हो गया। तो ओरिजिनल और लोकल को पहचान करने में देखिए आपको यही चीज़ मिलता है देखने को। एक हमारा जो ओरिजिनल होगा वो वजन होगा और ये वाला जो लोकल होगा वो हमारा देख सकते हैं बिल्कुल हल्का होगा। और इसका बॉडी भी देखिएगा बिल्कुल हल्के क्वालिटी का बॉडी, इसका डिफ्यूज़र, ये सब कुछ देखने को मिलेगा। बी ट्वेंटी टू कैप ये भी आपको डिफरेंस देखने को मिलता है देखिए लोकल में। और यहाँ पे देखिए जो ओरिजिनल होगा वो आपको थोड़ा ज़्यादा अच्छा क्वालिटी का लगाया होगा, इसका बॉडी अच्छा क्वालिटी का होगा, इसका डिफ्यूज़र अच्छे क्वालिटी का होगा। ये सब कुछ आपको देखने को मिलता है चेंजिंग। तो ये सब आप देख के पहचान कर सकते हैं। आपको दुकानदार भी कभी भी आपको उल्लू बना सकता है, ठग सकता है। इसमें देखिए आपको ये साढ़े चार सौ रुपये में मिलता है ये एलईडी बल्ब, ये ए सी डी सी से चलने वाला जो बल्ब है ये साढ़े चार सौ रुपये का एक बल्ब मिलता है। और ये देख सकते हैं ये हमारा सौ रुपये में एक बल्ब मिलने वाला है, पर इसको आपको साढ़े तीन सौ चार सौ रुपये लेके इस बल्ब को आपको चिपका देगा। तो आप इसमें आपका पैसा जो है वो लूट जाता है, आपका मेहनत का पैसा होता है, उसको आप अच्छी तरीक़ा से समझ लीजिएगा और परचेज़ कीजिएगा। मेरा कहने का मतलब यही है, आप, आप सही जगह पे पैसा लगाएं, सही चीज़ को परचेज़ करें। देखिए अगर आप पैसा में परचेज़ कर रहे हैं, बल्ब ख़रीदें और आपका नुकसान हो जाए, ऐसा मैं बिल्कुल नहीं चाहता हूं। तो देखिए इसको सबसे पहले मैं इसका अंदर का जो भी कंपोनेंट है उसको भी मैं आपको खोल करके दिखा देता हूं। तो किसी भी एलईडी बल्ब का डिफ्यूज़र खोलने के लिए देखिए ये तरीका लगा लीजिएगा, बहुत ही आसानी से खुल जाता है। अब देखिए इस तरह से आपको देखने को मिलता है एक लोकल बल्ब में। अब इसका स्क्रू को भी यहाँ पे मैं खोल देता हूँ। एक एक चीज़ मैं आपको दोनों को खोल के दिखा देता हूँ। अगर आप रिपेयरिंग करना भी चाहते हैं तो इसी तरह से सेम जैसा मैं कर रहा हूँ उसी तरह से आप खोल सकते हैं, इसको कर सकते हैं रिपेयरिंग के लिए। अब यहाँ पे देखिए ये लोकल बल्ब है। अब लोकल बल्ब में देख सकते हैं इमरजेंसी इन्वर्टर बल्ब जो भी बोलते हैं आप, उस बल्ब को देख सकते हैं। यहाँ पे केवल देखिए एक बैटरी मिलेगा देखने को, इसमें भी बैटरी मिलेगा और यहाँ पे इसका सर्किट जो है वो देख सकते हैं। इस तरह से आपको चिपका देंगे और चार सौ रुपये, साढ़े चार सौ रुपये आपसे पैसे ले लेते हैं दुकानदार भी। तो देखिए अगर आपको जानकारी नहीं होता है तो इस वीडियो को ज़रा सा देख लेना और एलईडी बल्ब को परचेस कर लीजिएगा, इमरजेंसी बल्ब। अभी बरसात के टाइम में क्या होता है, इमरजेंसी बल्ब आपका घर में बहुत ही ज़रूरी है। आजकल के दिनों में ज़्यादा बिजली जाने की समस्या बन जाता है, ये भी एक दिक्कत हो जाता है। अब यहाँ पे देख सकते हैं इतना ही आपको देखने को मिलता है लोकल एलईडी बल्ब में। ये सब आपको एक बार देख के पहचान में आ जाएगा, आप इसको खोलेंगे तो। तो देख सकते हैं जो दूसरा वाला एलईडी बल्ब है जो ओरिजिनल होता है उसमें क्या-क्या चीज़ देखने को मिलता है अलग आपको डिफरेंस, वो चीज़ मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखिए इसको भी जैसा खोले थे वैसा ही इसी को भी खोल लेते हैं। अब देखिए इसका डिफ्यूज़र भी खोलने में देखिए इस तरह से खुल जाता है और इसका एम सी पी सी बी को आप देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पे डिजाइन है। ये सब कुछ आपको देखने को मिलता है अलग-अलग क्वालिटी के अंदर में। तो देखिए जो अच्छा क्वालिटी का होगा वो इस तरह को देखने को मिलता है, ये चीज़ आपको ज़रूर ध्यान रखना होगा।
इसका एम
सी पी सी पी को देख सकते हैं इस तरह से बना हुआ है।
और इसका सर्किट में क्या-क्या चीज़ है वो चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो देखिए इस जगह से मैंने इसको खोला और खोलने के बाद में देखिए इसमें क्या चीज़ देखने को मिलता है, जो लोकल वाले led bulb है इसमें नहीं मिलता है देखने को। देख सकते हैं यहाँ पे भी एक बैटरी मिलेगा, यहाँ पे भी एक बैटरी मिलेगा। बैटरी तो मिलेगा ज़रूर, पर बैटरी में भी आपको कुछ कमी नज़र आएगा। बैटरी भी आपको देखने को मिलेगा, पर कम एमएच का बैटरी आपको देखने को मिलेगा, जो एक से डेढ़ घंटा ही जलेगा और ये आपका तीन से चार घंटे तक बैकअप दे सकता है ये बैटरी। ये फ़र्क होता है आपका लोकल और ओरिजिनल में। अब इसमें देखिए ये ड्राइवर सर्किट लगा हुआ है, इतने कितने अच्छे क्वालिटी का यहाँ पे ड्राइवर सर्किट यहाँ पे लगा होता है। आप इसको देख सकते हैं बिल्कुल सही तरीके से मैं आपको दिखा रहा हूँ। अगर आप इस सबको जानकारी रखते हैं और led bulb जब भी परचेस करने जाते हैं इमरजेंसी led bulb, तो ये सब आपको जानकारी होना चाहिए, तभी जाके आप अच्छे चीज़ को परचेस करके ला सकते हैं दोस्तों। तो आज मैंने आपको इस तरह से लोकल और ओरिजिनल का एक पहचान करने का मैं तरीका आपको बताया हूँ। अगर आज इस वीडियो को देखने के बाद में अगर आप दिमाग में बैठा लेते हैं तो आप कभी भी धोखे में नहीं फंसने वाले हैं। तो देख सकते हैं मैंने इस तरह से दिखाया। अगर आप रिपेयरिंग भी करना चाहते हैं, एक चीज़ मैं आपको बता देता हूं, आप बैटरी को अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो इस जगह से देखिए आप इस पेंच को निकाल के इसको चेंज कर सकते हैं। कब चेंज करना है, अगर वो अगर आपका led bulb जो है बिजली जाने के बाद में तीन घंटे के जगह में एक घंटा आधा घंटा जलने के बाद में बंद हो जा रहा है, तो आप इस बैटरी को चेंज कर दीजिएगा। ये बैटरी आपको अलग से मार्केट में मिल जाता है, चालीस से पैंतालीस पचास रुपये के बीच में आपको मिल ही जाएगा दोस्तों। आप अच्छे क्वालिटी का लगा लीजिएगा, आपका बैटरी बैकअप अच्छी तरह से मिलने लगेगा। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, ये मैंने एक टिप्स भी आपको बता दिया हूँ जो आप कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों। तो हमारे वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इसी तरह का वीडियो मैं आपके लिए हर रोज़ लेके आते रहता हूं दोस्तों। कुछ ना कुछ आपको ज़रूर सीखने को मिलेगा, हर एक दिन आपको कुछ ना कुछ ज़रूर सीखने को मिलेगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रखिएगा दोस्तों। तो हमारे इस वीडियो को आप कौन सी शहर से देखते हैं, अपने प्यारे से शहर का नाम कमेंट में ज़रूर बताना दोस्तों, ताकि मैं आप सभी लोगों को थैंक्स कर सकूं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, हमारा इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर कर दें, ताकि आपके फ्रेंड भी कभी भी led bulb परचेस करने जाते हैं वो उसका पैसा बर्बाद कभी ना हो, ये मैं चाहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, हमारा वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। टेक केयर दोस्तों।